Hello students, this is Ritu Sharma. Welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि OBE portal पर जब आप अपना आंसर अपलोड करोगे तो सिर्फ ऐड फाइल्स पे क्लिक करके आंसर को चूज़ करने से आपका आंसर अपलोड नहीं होगा। और भी कुछ स्टेप्स हैं, वो करने के बाद ही आपका आंसर अपलोड होगा। अदरवाइज़ आप सिर्फ फाइल चूज़ करके छोड़ देंगे तो आपका वो फाइल चूज़ करना और ना करना एक ही बराबर है, आपका आंसर जो है वो पोर्टल पे अपलोड नहीं होने वाला और वो जब आप सबमिट कर दोगे तो आपका आंसर वहाँ पे शो भी नहीं करेगा। तो एक तो ये चीज़ हम देखेंगे। उसके बाद जब आप सारे आंसर्स को अपलोड कर दोगे तो लास्ट में भी कुछ दो तीन स्टेप होते हैं जिनके लिए आपको अपनी परमिशन देनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपका फाइनल आंसर सबमिट माना जाएगा। तो जिन बच्चों ने कल मॉक टेस्ट दिया था, आई होप उन लोगों को ये चीज़ें क्लियर होंगी। कल या परसों जब आपका मॉक टेस्ट हुआ था तो काफ़ी सारे बच्चों को ये चीज़ें पता चल गई होंगी, लेकिन कुछ बच्चों को अभी भी कन्फ्यूज़न है या फिर जिन्होंने मॉक टेस्ट दिया ही नहीं उनको तो ये बात पता ही नहीं चली होगी। तो मे बी वो ये दो तीन स्टेप छोड़ दें और अपना आंसर सिर्फ चूज़ करके छोड़ दें वहाँ पे, तो वो अपलोड ही नहीं होने वाला। या फिर जो लास्ट के स्टेप्स होते हैं वो आप करके छोड़ दोगे तो वहाँ से आपका आंसर अपलोड नहीं होने वाला है। तो ठीक है, ये स्टेप आपको ज़रूर करने हैं और वो कैसे आपको पता चलेगा, आपको इस वीडियो को जस्ट एंड तक देखना है ताकि आपको सारी क्लैरिटी हो जाए और जब कल आप अपना एग्ज़ाम दोगे तो आपको कोई भी कन्फ्यूज़न ना रहे, बिना टेंशन के आप अपना आंसर अपलोड कर पाएँ, अपने पोर्टल को अच्छे से यूज़ कर पाएँ। ओके, और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please do subscribe and press the bell icon ताकि आगे भी मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड कराती रहूं। और इस वीडियो को आपको अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और सभी को क्लैरिटी हो, कोई डाउट ना रहे, सभी फ्री माइंड होकर अपना आंसर पेपर लिखें और अपलोड करें कल जब आपका एग्ज़ाम होगा। तो फटाफट से सारे स्टेप्स को देख लेते हैं एक एक करके। जब आप अपने पोर्टल पर लॉगिन करने के बाद जो open book examination वाला सेक्शन आता है वहाँ पे जाते हो तो जो पेज आपको देखने को मिलता है उसमें क्या होता है, यहाँ पे लिखा होता है download your question paper, right. Then वहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर्स दिए होते हैं, question number one, question number two, question number three. जैसे यहाँ पे ये क्वेश्चन नंबर वन दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अलग अलग आंसर्स को आपको अलग उसी के प्लेस पे अपलोड करना है। ये बात मैं पहले भी काफ़ी सारी वीडियोस में बता चुकी हूँ। मतलब आंसर नंबर वन जहाँ से ये क्वेश्चन नंबर वन लिखा है यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। इसके नीचे क्वेश्चन नंबर टू लिखा है तो आंसर नंबर टू आपको वहाँ अपलोड करना है। आंसर नंबर टू नहीं किया तो वहाँ पे मत अपलोड करो, उसके नीचे आंसर नंबर क्वेश्चन नंबर थ्री लिखा है ऐसे ही, तो जब आप आंसर नंबर थ्री करोगे तो वहीं पे आपको अपलोड करना है, ठीक है। टू के प्लेस पे अपलोड नहीं करना। अब अपलोड कैसे करोगे, ये भी मैंने बताया था कि जैसे जैसे आप आंसर करते जाओगे, सपोज़ आपका फर्स्ट आंसर हो गया तो या तो आप अपनी हेल्प के लिए किसी को बिठा लो, उसको बोलो भाई पीडीएफ बना दो आप, तो ठीक है, तो उससे वो पीडीएफ बनवाते चलो आप, या फिर आप अपना एक आंसर कर लो और ख़ुद पीडीएफ बनाओ और साथ के साथ आंसर अपलोड करते रहो। उसका एक बेनिफिट ये होगा कि अगर आप लास्ट में एग्री करना भी भूल जाते हो, क्योंकि जो दो तीन स्टेप हैं आंसर सबमिट करने के बाद में, तो भी आपके जो आंसर्स हैं ना वो ऑटो सबमिट हो जाएंगे। और अगर आपका टाइम कम पड़ गया तो एटलीस्ट जितने आंसर आपने यहाँ पे अपलोड कर दिए होंगे वो आपके ऑटो सबमिट हो जाएंगे। अगर आप ये सोचो कि चारों क्वेश्चन या पांचों क्वेश्चन हम लास्ट में अपलोड करेंगे तो उससे दिक्कत हो जाएगी, पता चला आपका एक भी आंसर अपलोड नहीं हो पाया, ठीक है। तो एक बात ये आपको समझ में आ गई होगी। दूसरी बात, सारे क्वेश्चन नहीं करने होते क्वेश्चन पेपर में, जितने भी क्वेश्चंस होते हैं इंस्ट्रक्शंस लिखी होती है वहाँ पे कि आपका टाइम कितने घंटे का है, तीन घंटे लिखा है तो भी आपको रिमोट मोड वालों को चार घंटे का ही कंसिडर करना है टाइम। साथ में वहाँ पे ये भी लिखा होता है आपको कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। सिक्स क्वेश्चन सपोज दिए हुए हैं तो बोलेगा आउट ऑफ सिक्स आपको फोर ही क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, तो प्लीज़ पढ़ लेना क्वेश्चन, पता चला आप सारे आंसर्स कर रहे हो, मार्क्स तो आपको फोर के ही मिलने वाले अगर फोर अटैम्प्ट करने होंगे तो, ठीक है। अब बात करते हैं अपलोड करने की। तो आप ऐड फाइल्स पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आंसर नंबर वन की बात हम कर रहे हैं, ऐड फाइल्स पे आपने क्लिक किया तो ये आपसे पूछेगा कि कहाँ से आंसर को अपलोड करना है, ठीक है। तो ये एड्रेस दिखाएगा आपको अपनी आपकी लोकेशन का कि किस लोकेशन से आपको करना है। तो आप माई फाइल्स पे क्लिक करोगे तो ये दिखा देगा ऊपर ही कि इमेजेस में से करना है, डॉक्यूमेंट्स में से करना है। तो अगर आप इमेज अपलोड कर रहे हो तो इमेज वाले सेक्शन में जाओगे, और अगर आप डॉक्यूमेंट मतलब पीडीएफ अपलोड कर रहे हो तो जो भी जहाँ पे भी आपका एड्रेस है, आप आपके फ़ोन में, आपके लैपटॉप में जहाँ पे भी आपने सेव करा है उसको आप देख लेना, आपको बेटर पता होगा, ठीक है। तो वहाँ से आप वो ऑप्शन चूज़ करोगे। देन ये मैंने पहले भी आपको बताया था कि जो भी आप पीडीएफ अपलोड करने वाले हो ना, उसका नाम आप लिख लो कि आप क्या अपलोड कर रहे हो। जैसे कि ये मॉक टेस्ट की पीडीएफ थी तो यहाँ पे लिखा हुआ है मॉक टेस्ट का हमने रीनेम कर दिया पीडीएफ को, ठीक है। अगर आप सपोज़ आपका सब्जेक्ट है ईवीएस और उसमें आपको तीन क्वेश्चन करने थे, तो अगर सबका नाम आप ईवीएस ही लिख दोगे तो आपको समझ नहीं आएगा कौन कौन सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप उसका नाम लिख दो EVS question number one, then EVS question number two. तो जब आप अपलोड करोगे ना, यहाँ पे वो दिख जाएगा आपको, तो आपको चूज़ करने में ईजीनेस रहेगी कि ये क्वेश्चन कौन सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो रीनेम जरूर कर लेना पीडीएफ को। अब देखो इतनी सारी पीडीएफ खुली हुई है यहाँ पे, तो कैसे पता चलेगा आपको कि कौन सी अपलोड करनी है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है मॉक टेस्ट, दैट मीन्स मुझे पता है कि यही पीडीएफ मैंने बनाई है जो मुझे अपलोड करनी है। तो यहाँ पे हमने मॉक टेस्ट वाली पीडीएफ चूज़ की। तो जो भी अगर आप आंसर नंबर वन अपलोड कर रहे हो तो उसका नाम क्वेश्चन नंबर वन रख दो या आंसर वन रख दो, जो भी आपको लगे कि आपको उससे पहचान में आनी चाहिए कि वो पीडीएफ है, ठीक है। तो यहाँ से आपने चूज़ कर ली एक फाइल जो भी आपको अपलोड करनी है। देन यहाँ पे देखो हो सकता है ये वाला ऑप्शन आपको ना दिखे तो आपको ना ऐसे स्क्रॉल करना होगा, राइट से लेफ्ट के साइड स्क्रॉल करना होगा। कभी कभी ये ऑप्शन है ये साइड में छुपा भी रहता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपकी पीडीएफ यहाँ पे चूज़ तो हो गई है फाइल, लेकिन अभी अपलोड नहीं हुई है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा स्टार्ट अपलोड पे, और अगर आपने गलत फाइल चूज़ कर ली तो आप कैंसिल अपलोड भी कर सकते हो, ओके। तो स्टार्ट अपलोड पे आप क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा सरफेस देखने को मिलेगा, ये लाइन आपको ब्लू होती देखने को मिलेगी, ठीक है, यहाँ भी और यहाँ भी। और उसके बाद आपकी जो फाइल है वो अपलोड हो जाएगी। देखो यहाँ पे ऐसे लिखा आ जाएगा फाइल इज़ अपलोडेड सक्सेसफुली, आपकी फ़ाइल जो है वो सक्सेसफुली अपलोड हो गई। और यहाँ पे डिलीट का भी ऑप्शन आ रहा है कि अगर आपको लगता है बाद में कि आपने गलत फाइल अपलोड कर दी है तो आप डिलीट भी उसको कर सकते हो, ओके। इस तरीके से यहाँ पे आ रहा है। अब देखो एक फाइल जब मैंने क्वेश्चन नंबर वन की पीडीएफ अपलोड कर दी, पहली बात तो ये ध्यान रखना है सात एमबी से कम की पीडीएफ होनी चाहिए, कम कितना भी हो चलेगा लेकिन सात एमबी से ज़्यादा की पीडीएफ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तभी भी एक फाइल मैंने आंसर अपलोड कर दिया फर्स्ट का, तभी भी यहाँ पे ऐड फाइल का ऑप्शन आ रहा है। तो ऐसा नहीं है कि सपोज़ आपके पास कोई ऐसा स्कैनर है जिससे जो अगर आपने सात आठ पेज बनाए या बारह पेज में आंसर लिखा तो वो उसका साइज़ बड़ा आ जाता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही पीडीएफ अपलोड करो, आप और भी पीडीएफ अपलोड कर सकते हो। सपोज़ चार पेजेस की आपने एक पीडीएफ बना ली, फिर पाँचवें पेज से आपने दूसरी पीडीएफ बना ली, बस पेज नंबर ज़रूर डाल देना पेजेस पर, ठीक है। एक क्वेश्चन के जितने भी पेजेस कर रहे हो आप one two three four five six ऐसे आपने पेज नंबर डाल दिया, फिर सेकंड आंसर के one two three four five six ऐसे डाल देना, ठीक है। तो अगर आप एक पीडीएफ में नहीं अपलोड कर पा रहे हो तो आप दूसरी पीडीएफ भी बना सकते हो। तो ऐड फाइल का ऑप्शन इसीलिए आ रहा है कि आप दूसरी अगर कुछ और भी अपलोड करना चाहते हो तो वो अपलोड कर दो। तो दो पीडीएफ भी एक आंसर में अपलोड की जा सकती है। Similar procedure, add file choose करो अपनी फाइल जाके लोकेशन में से, देन अपलोड का जो वो ब्लू वाला है तो अपलोड पे क्लिक करोगे तो वो ब्लू वाला कंप्लीट हो जाएगा, देन वो फाइल भी यहाँ पे आपकी ऐसे आ जाएगी, ठीक है। उसके लिए भी यहाँ पे आपका डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा, दैट मीन्स आपकी वो फाइल भी अपलोड हो गई है। अगर पीडीएफ, कुछ बच्चों का मुझे कमेंट आया था, काफ़ी सारे बच्चों का कमेंट आया था कि मैम फ़ोन में ऑप्शन ही नहीं आ रहा है पीडीएफ अपलोड करने का, तो मैं ये सजेस्ट करूँगी क्योंकि पीडीएफ वाला बेस्ट वे है अपलोड करने का आंसर्स को, तो आप किसी ऐसे फ़ोन में लॉगिन कर लो। सपोज़ आपके घर में और भी मेंबर्स हैं, उनके पास भी फ़ोन है, तो आप किसी ऐसे फ़ोन में अपनी आईडी पोर्टल पे लॉगिन कर लो जिसमें आपका पीडीएफ का ऑप्शन आ रहा हो, और जो आपने पीडीएफ बनाई है अपने फ़ोन में या उसी के फ़ोन में, उसके फ़ोन में रहने दो या सेंड कर दो अगर उसके फ़ोन में नहीं है तो वहाँ से आप अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो एक तरीका तो ये हो गया कि आप किसी दूसरे के फ़ोन की भी हेल्प ले सकते हो। दूसरा तरीका ये है कि आप इमेजेस भी अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना लिखा हुआ है कि जो आपकी एक सिंगल फाइल है वो सेवन एम बी से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आजकल तो फ़ोन में जब आप इमेज भी क्लिक करते हो ना तो इतनी हाई क्वालिटी फ़ोटो होती है तो वो सात आठ एम बी के आराम से हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आप पी डी एफ ही अपलोड करो, यहाँ पे लिखा हुआ है कि फ़ाइल टाइप क्या होना चाहिए, J P G, J P E G, P N G या पी डी एफ। तो आप इमेजेस भी अपलोड कर सकते हो। अब इमेजेस का अपलोड करने का तरीका क्या है, एक एक करके पहली बात तो इमेज अपलोड करनी, क्योंकि जब आप जैसे हम व्हाट्सअप पे इमेज सेंड करते हैं किसी को तो हम क्या करते हैं, बहुत सारी इमेज चूज़ कर लेते हैं, देन हम व्हाट्सअप कर देते हैं उसको, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको ऐसा नहीं करना है। अगर आपने ऐड फाइल पे क्लिक करके आप अपने इमेजेस वाले सेक्शन में गए, वहाँ पे आपको सारी इमेजेस दिखा देता है आपकी, है ना, और वहाँ पे चूज़ करने का भी ऑप्शन आ रहा होगा, तो आप सोचोगे यार लाइन से ना सारी इमेजेस चूज़ कर लेते हैं और अपलोड कर देते हैं। तो वैसा करोगे ना तो आपकी हो सकता है एक दो इमेज ही अपलोड ही ना करे, क्योंकि ना लास्ट टाइम मैंने ऐसा करके देखा था तो कुछ इमेजेस गायब हो जाती है, या जो उनका सीक्वेंस होता है ना ये आगे पीछे कर देता है अपने आप, मतलब इतना वो ये कैपेबल नहीं है सर्वर के अच्छे से कर पाए। तो बेटर ये होगा कि एक बार जैसे आपने ऐड फाइल पे क्लिक करा और एक इमेज अपलोड कर दी, वही आपको पूरा पूरा प्रोसीजर अप्लाई करना पड़ेगा, और जब तक वो ब्लू वाला ना आ जाए तब तक आपकी एक ही इमेज अपलोड नहीं होगी। फिर लिखा आ जाएगा और डिलीट का साइन बना आ जाएगा। देन दोबारा ऐड फाइल पे क्लिक करो, सेकंड इमेज अपलोड करो, देन फिर वो भी इमेज आपकी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। देन फिर तीसरी बार ऐड फाइल पे क्लिक करो, देन फिर वो वाली इमेज अपलोड करो। तो समझ रहे हो ना इमेज वाला कैसे अपलोड करना है, एक एक करके करना है। अगर चूज़ करके बहुत सारी इमेज करोगे ना तो गड़बड़ भी हो सकती है। मैं ये नहीं बोल रही कि हमेशा होगी, लेकिन हो सकती है गड़बड़ भी, ठीक है। तो पीडीएफ करनी है अगर, तो एक पीडीएफ नहीं, आप बहुत सारी पीडीएफ भी अपलोड कर सकते हो, एक ही आंसर के अंदर की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। और अगर आपको इमेजेस करनी है, कोई भी पॉसिबल वे नहीं है आपके पास पीडीएफ अपलोड करने का और फ़ोन में भी ऑप्शन नहीं आ रहा, तो आप इमेजेस भी एक एक करके अपलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, दोनों ही चीज़ों में आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, चाहे आप पीडीएफ अपलोड कर रहे हो चाहे आप इमेज अपलोड कर रहे हो, जो क्वालिटी है ना वो अच्छी होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है कि जो भी टेक्स्ट आपने लिखा है वो शो होना चाहिए। कि सपोज़ आप तो ये सोचो कि भाई पीडीएफ अपलोड करने को बोला या इमेज अपलोड करने को बोला है, हम तो करके अपना काम ख़त्म करते हैं। नहीं, जब तक वो उसमें आपने लिखा क्या है वो क्लियरली शो नहीं होगा तो जब आपकी कॉपीज चेक होंगी वो टीचर चेक कैसे करेगा, चेक ही नहीं कर पाएगा ना वो। तो एक बार पीडीएफ बनाते हो या आप इमेज क्लिक करते हो ना तो वो उसको देख लो कि जो आपने टेक्स्ट लिखा है ना वो क्लियरली शो हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर आपको शो हो रहा है दैट मीन्स चेंजेस तो होंगे नहीं कुछ, जैसी फाइल आप अपलोड करोगे वैसी ही सबमिट हो जाएगी। तो अगर आपको आपके फ़ोन में क्लियरली वो शो हो रहा है तो वो जब आप टीचर चेक करेगा उसको भी शो हो जाएगा, ठीक है। तो मेक श्योर कि आपकी जो पिक है वो क्लियर है या फिर आपने जो पीडीएफ बनाई है वो क्लियर है। कभी-कभी होता है ना कि हम पिक क्लिक करते हैं वो ब्लर हो जाता है, दिखाई नहीं, और आपने जल्दी जल्दी में वही अपलोड कर दिया तो उसका अपलोड करने का कोई फ़ायदा ही नहीं होगा, सामने वाला टीचर जो है वो चेक ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो मैंने दोनों चीज़ आपको बता दी कि आप पीडीएफ भी अपलोड कर सकते हो, आप इमेजेस भी अपलोड कर सकते हो, लेकिन इमेजेस एक एक करके करनी है। जैसे ऐड फाइल का ऑप्शन आ रहा है ना, एक एक करके ऐड करते जाओ और जब तक ये डिलीट का साइन ना आ जाए सारी पिक्स के आगे, आप ये मत समझो कि वो अपलोड हो गई है, ओके। तो एक तो ये बात होगी। अब ऐसे ही जैसे हमने क्वेश्चन नंबर वन अपलोड करा, आपने क्वेश्चन नंबर थर्ड करा, आप थर्ड भी अपलोड कर दो, उसके सामने भी ऐसे बना हुआ आ जाएगा। फोर्थ अपलोड कर दो और सेकंड अपलोड कर दो, जितने भी आपको आंसर्स अपलोड करने हैं ना, आप एक एक करके सारे आंसर्स को अपलोड कर दो।
उसके बाद जब आप लास्ट में जाओगे नीचे की तरफ, जब आपने सारे आंसर जितने आपको चार आंसर या पांच आंसर जितने अपलोड करने थे आपने अपलोड कर दिए, जब आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तब लास्ट में यहाँ पे बोलेगा प्रीव्यू एंड सबमिट रिस्पॉन्स, कि अब आप अपना जो आंसर है वो सबमिट करना चाहते हैं। और सिर्फ इस पर क्लिक करके आपका आंसर सबमिट नहीं होगा, इसके बाद भी बहुत सारे स्टेप्स हैं जो कि हम देखेंगे अभी यहाँ पे, ठीक है। आप क्लिक करोगे प्रीव्यू एंड सबमिट रिस्पॉन्स पे तो ये बोलेगा कि आर यू श्योर कि आप करना चाहते हो, आपने सारे आंसर्स देख लिए हैं, वो अपलोड हो गए हैं, तो आप बोलोगे कि येस, हाँ भाई हम श्योर हैं, और एक बार और रीश्योर हो जाओ, चेक कर लो, तो ओके पे क्लिक करोगे, ठीक है। यहाँ पे ये जो ओके लिखा आ रहा है इस पर क्लिक करोगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये दिखा देगा जितने आंसर आपने अपलोड करें। जैसे देखो एक ही आंसर अपलोड करा था तो फर्स्ट पे दिखा रहा है, सेकंड वाले आंसर पे देखो क्रॉस बना रहा है कि आपने ये आंसर ही नहीं करा। अगर आपने थर्ड करा होगा आंसर तो उस पर भी व्यू और मॉडिफाई का साइन आ रहा होगा कि अगर सपोज चेंज करना चाहते हो कुछ, अगर आपको लग रहा है कि गलती से आपने कोई और आंसर अपलोड कर दिया है तो आप मॉडिफाई पर क्लिक कर सकते हो। और अगर आप चेक करना चाहते हो कि आपने सही आंसर अपलोड करा है या नहीं करा तो व्यू का ऑप्शन आ रहा है। जितने आंसर आपने अपलोड करे होंगे ना उनके नीचे ऐसे जैसे कि वन के नीचे ये व्यू का आंसर आ रहा है, ऐसे थर्ड के नीचे भी व्यू का आंसर आ रहा होगा, ठीक है। देखो ये फर्स्ट आंसर है, इसके नीचे व्यू का आ रहा है, ठीक है। तो व्यू करके चेक कर लो कि ये फर्स्ट आंसर की ही पीडीएफ है या कुछ और गलती से अपलोड हो गया है, तो ठीक है व्यू का भी ऑप्शन है यहाँ पे। अगर आपको पता चलता है बाद में कि आपने कुछ और अपलोड करा, मॉडिफाई पे क्लिक करो और देन उसको दोबारा अपलोड कर दो। ऐसे जितने आपने आंसर करे हैं, अगर टाइम है तो ये व्यू करके आप देख लो सारी चीज़ें, ओके। उसके बाद जब आप नीचे की तरफ आओगे, ये सारे आंसर जितने आपने आंसर अपलोड करे होंगे एक एक करके दिखा देगा, और जो नहीं दिख कर रहे होंगे उन पर ऐसे क्रॉस का साइन बना रहा होगा, तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि सक्सेसफुली आपके कितने आंसर अपलोड हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे की तरफ आओगे तो देखो ऐसे बोल रहा है कि आई एग्री, आप ये आंसर सबमिट करना चाहते हो, आई एग्री एंड सबमिट। तो सिर्फ इस पर क्लिक करके कुछ नहीं होगा, पहले आपको ये चेक बॉक्स पर टिक करना होगा, ये फिल होके आ जाएगा इस तरीके से। देन आप क्लिक करोगे I agree and submit response पे। अब इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो फिर पूछेगा कि भाई श्योर हो, करना चाहते हो सबमिट, तो फिर आप ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जब आप ओके पे क्लिक कर देंगे आपको ये लिखा हुआ आ जाएगा कि answer sheet submitted successfully, confirmation mail send to your registered email. तो इस तरीके से आपको एक मेल आ जाएगा। हो सकता है कि जस्ट सेंड करते ही मेल आ जाए, हो सकता है एक घंटे बाद आए, हो सकता है दो घंटे बाद आए, हो सकता है ना भी आए। सर्वर प्रॉब्लम बहुत होती है, तो कोई बात नहीं। अगर ये लिखा आ गया है कि आपका आंसर सबमिट हो चुका है। आपको कुछ नहीं करना, आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है उसी डेट पे, ताकि कल को अगर आपके रिजल्ट में कोई प्रॉब्लम होती है तो आप दिखा सको कि आपने आंसर सबमिट करे थे। इवन मैं तो कहती हूँ कि जब आप सारे आंसर्स को अपलोड कर दोगे ना, तो वहाँ पे वो सारे, जब रिव्यू पे क्लिक करते हो तो वो सारे दिखा देता है कि आपने क्या क्या आंसर सबमिट करे हैं, तो उसका भी स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपके पास एक प्रूफ रहे कि आपने आंसर सबमिट करे थे। और उससे भी इम्पॉर्टेंट बात ये कि जो भी आप पीडीएफ बनाओगे ना, प्लीज़ आंसर सबमिट करते के साथ ही उनको डिलीट मत कर देना। जब तक आपका रिजल्ट नहीं आ जाता आपको वो पीडीएफ्स डिलीट नहीं करनी है, क्योंकि ऐसा भी हुआ है लास्ट टाइम कि इतने सारे बच्चों को, एक दो बच्चों को नहीं, इतने सारे बच्चों के रिजल्ट में प्रॉब्लम हुई है और फिर उनको दोबारा बोला गया कि भाई जो आपने पहले पोर्टल पे पीडीएफ सेंड करी थी ना, उनको दोबारा सेंड करो, हमारे ईमेल करो उनको दोबारा से, ताकि हम आपका रिजल्ट अपडेट कर पाएँ। तो उन पीडीएफ को ना गलती से भी डिलीट नहीं करना जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता, उनको सेव करके रखना है। ओके, और ये बात जो मैं बोल रही थी यहाँ पे कि बच्चे बोलते हैं मैम कोई भी मेल नहीं आया है, तो अगर ये लिखा आ गया मेल आया या नहीं आया, दैट मीन्स आपका, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपके आंसर सबमिट हो चुके हैं। ओके, तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। आई होप आप लोगों के लिए ये बहुत हेल्पफुल रहेगी। एंड वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। एज़ you know, एक के बाद एक मैं आप लोगों के लिए हेल्पफुल वीडियोस लेके आती रहती हूँ, और अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो को ज़रूर शेयर करना है। कोई कंफ्यूजन है अभी भी तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, अगर मुझे पता होगा तो मैं आपको उसका सोल्यूशन ज़रूर बताऊँगी। साथ ही अगर अभी तक भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आगे भी ऐसी हेल्पफुल वीडियोज़ आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.